नमस्कार, welcome to my channel. मैं हूं मनीषा। दोस्तों, आज की वीडियो में हम जानेंगे कि हमें पाठ कैसे करना चाहिए। जैसे कि आप कोई भी पाठ कर रहे हैं, ये गजेंद्र मोक्ष की पुस्तक है, तो कौन सी मनोकामना के लिए कौन सा पाठ करना चाहिए, पाठ करने की सही विधि क्या होती है, पाठ करते समय हमारे मुख किस तरफ होने चाहिए, सामने किस देवी देवता की प्रतिमा होनी चाहिए, क्या हम चलते फिरते पाठ कर सकते हैं कि नहीं, पाठ करने के लिए क्या संकल्प लेना जरूरी होता है, इस तरह की बहुत सारी सूक्ष्म जानकारियां पाठ करने से संबंधित आज की इस वीडियो में हम आपके साथ शेयर करने वाले हैं। दोस्तों, वीडियो पर एंड तक बने रहें जिससे संपूर्ण जानकारी आपको प्राप्त हो सके। आप सभी के बहुत दिनों से रिक्वेस्ट आ रहे थे कि आप हमें पाठ करने की सही विधि बताएं, तो आज हम आपके इस कमेंट को फुलफिल कर रहे हैं। तो पूरा वीडियो आप एंड तक देखें और हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा कि आपको हमारी विधि कैसे लगी और आप इस तरह से पाठ भी करें। दोस्तों, यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। सब्सक्राइब करने के लिए बेल आइकन को प्रेस करें जिससे हमारी वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले प्राप्त हो। हम बात कर रहे हैं पाठ करने की सही विधि। तो पहले हम जानते हैं कि हमें कौन सा पाठ कब करना चाहिए। तो जैसे कि ज्यादातर लोग हनुमान जी के भक्त होते हैं, तो हनुमान जी के भक्तों के लिए आप हनुमान चालीसा का पाठ कर सकते हैं या फिर सुंदरकांड का पाठ कर सकते हैं। तो सुंदरकांड का पाठ है, ये पुस्तक है, और पाठ करने के लिए आप किसी भी मनोकामना हेतु रख रहे हैं या फिर आप जैसे कर्ज मुक्ति से जो है चाहते हैं, या फिर आप किसी बीमारी से ग्रसित हैं तो भी आप सुंदरकांड का पाठ कर लेते हैं, या फिर आप धन की इच्छा से भी आप सुंदरकांड का पाठ करने का संकल्प लेते हैं तो भी आपकी मनोकामनाएं पूर्ण होती हैं। पाठ करने की सही विधि होनी चाहिए। सही विधि क्या है वो भी हम जानेंगे। उस दिन आपको सुबह सवेरे स्नान ध्यान करना चाहिए, आपका मन और आपका शरीर बिल्कुल शुद्ध होना चाहिए, ठीक है। और उस दिन जब से आपने संकल्प लिया है बिल्कुल मांस मदिरा का त्याग करना चाहिए और हो सके तो ब्रह्मचर्य का पालन करना चाहिए। यदि आप इन सभी बातों का ध्यान रखते हैं तो आपकी मनोकामनाएं जल्द पूरी होती हैं। मंगलवार या फिर शनिवार के दिन हनुमान चालीसा का या फिर सुंदरकांड का पाठ करना हमारे लिए फलदायी होता है। इस तरह से आप पाठ करने का सबसे पहले संकल्प लें। उसके पहले आप एक आसन लगा लें, क्योंकि बिना आसन के आपका पाठ संपूर्ण नहीं होगा। और सामने एक लकड़ी की चौकी रखें और उसके ऊपर राम दरबार की प्रतिमा रखें। जैसे कि आप सभी को पता है, हनुमान जी भगवान श्री राम के अनन्य भक्त थे और यदि कोई भगवान श्री राम की पूजा करता है हनुमान जी के सामने तो हनुमान जी की कृपा उन्हें जल्द प्राप्त होती है। तो इसीलिए हनुमान जी की पूजा में राम दरबार की प्रतिमा एक जरूर रखें, उसमें भगवान जी की चित्र रहती है। तो आप सभी को धूप दीप करें, टीका चंदन कर सकते हैं, आप लाल पुष्प चढ़ा सकते हैं और एक छोटा सा दीपक आप जरूर जलाएं, घी का दीपक जलाएं या फिर तिल के तेल का दीपक जलाएं, दोनों में से कोई भी जला सकते हैं। चमेली के तेल का भी दीपक आप जला सकते हैं। वैसे चमेली के तेल का चोला चढ़ाया जाता है।
तो आप इस तरह से ये करें। और जो महत्वपूर्ण बात है वो आपको क्या करना है, एक पात्र में तो जल आप लेंगे जिससे आप आचमन करेंगे, आप अपना जो है शुद्धिकरण करेंगे, तो ये सभी तो आपको करनी ही करनी है। एक और पात्र में आपको जल लेना है। तो जैसे ये एक पात्र है, आप देख सकते हैं, किसी भी पात्र होना चाहिए, चांदी का, तांबे का या फिर पीतल का, एक इस तरह से ले लें और उसके अंदर आपको एक चांदी का सिक्का डालना है। ये सिक्का आप देख रहे हैं, इसके में कुछ भी नहीं बना है, ये विक्टोरिया वाला सिक्का है या फिर जो तनिष्क का सिक्का सिक्का आता है वो भी आप ले सकते हैं। यानी किसी भी देवी देवता के चित्र ना बने हो, आप इसे पानी में इस तरह से, ये आप देख सकते हैं, ये इस तरह से आपने डाल दिया। अब इसमें डालने हैं दो लौंग, ये देखिए दो लौंग के टुकड़े हैं, ये भी मैंने इसमें डाल दिया। अब इस पानी को आप अपने सामने रख लीजिए, जहां पर आप पाठ कर रहे हैं, चौकी पर आप रख दें या लकड़ी के पाटे पर भी आप रख सकते हैं। अब दोस्तों आप पाठ करना स्टार्ट करें। यदि आप हनुमान चालीसा का पाठ कर रहे हैं तो तीन बारी करें। तीन बारी लगातार पाठ करने से आपकी मनोकामनाएं जल्द पूरी होती हैं। और उसके पहले आप संकल्प ले लें। संकल्प लेने की क्या विधि है वो भी हम आपको बता देते हैं। हाथ में थोड़ा सा आप जल लें, अक्षत लें, पुष्प लें और ये मन में ध्यान करें कि हम सौ बार इस चालीसा का पाठ करना चाहते हैं और हम इसका संकल्प लेते हैं, हमारी मनोकामनाएं पूर्ण हो। आप अपना नाम बोल सकते हैं, आप अपना गोत्र बोल सकते हैं। इस तरह से छोटा सा संकल्प विधि होती है। आप मंत्रों में भगवान श्री गणेश का नाम बोल सकते हैं। वक्रतुंड महाकाय सूर्यकोटि समप्रभव निर्विघ्नं कुरु मे देव सर्वकार्येषु सर्वदा, इस मंत्र को भी बोल सकते हैं और जल वहां पर आप छिड़क दें। पवित्रीकरण का मंत्र अगर आप जानना चाहते हैं, ओम अपवित्रः पवित्रो वा सर्वास्थांगता पिवो, ये वाला मंत्र है, हम आपको लिखकर भी दे दे रहे हैं, आप उसे बोल सकते हैं। आचमन करते समय कौन सा मंत्र बोलना है, तो आप तीन बारी आचमन करें। तो ओम केशवाय नमः, ओम माधवाय नमः, ओम ऋषिकेशाय नमः, इस तरह से करके आप हाथ धो लें। अब आप पाठ की शुरुआत कर सकते हैं। तो ये थोड़ी सी विधियां होती हैं, यदि आप इन बातों का ध्यान देते हैं तो आपकी मनोकामना जल्द पूरी होती है। इस तरह से आप ये पाठ करें और पाठ करने के बाद सभी चीजें यथास्थान रख दें। दीपक आपका जल रहा है तो जलने दें। दीपक घी या सर, उसका तिल के तेल का जलाना चाहिए। और जो आपका पाठ होगा, समय आपका एक होना चाहिए। जैसे मान लीजिए आप सुबह कर रहे हैं, लगभग सात, छः, पाँच, जितने भी बजे आप करें, आप सुबह के समय कर रहे हैं तो उसी समय करें। यदि संध्या यानी कि सूर्य रहते आप कर लें तो अति उत्तम होता है, क्योंकि सिर्फ शनि की पूजा हमें सूर्यास्त के बाद करनी होती है। बाकी सभी देवी देवताओं की पूजा यदि आप सूर्य रहते करें तो अच्छा होता है। वैसे लक्ष्मी पूजन भी सूर्यास्त के बाद भी ज्यादा शुभ माना जाता है। तो ये शनि देवता और माता लक्ष्मी के लिए यदि आप संकल्प ले रहे हैं तो सूर्यास्त के बाद भी कर सकते हैं, वरना आप सभी चीजें दिन रहते ही करें तभी अच्छा होता है।
ये पाठ करने की विधियां होती हैं। अब आप इस तरह से लगातार जो है 43 दिन तक आप करते हैं तो आपकी मनोकामनाएं बहुत जल्द पूरी होती हैं। किसी भी मनोकामना के लिए, आप सरकारी नौकरी के लिए कर रहे हैं, आप कर्ज मुक्ति के लिए कर रहे हैं, आप किसी बीमारी से ग्रसित हैं, तो आप पाठ करने के बाद जो आपने जल रखा हुआ था वहां पर एक पात्र में ये चांदी के सिक्के और दो लौंग के साथ में, इसका क्या करना है वो भी आप समझें। ये जो सिक्का है आप लेके अपने पॉकेट में रख लें, ये जो लौंग है एक लौंग अपने आप टुकड़ा मुंह में रख लें और एक लौंग रख दें। आप जब भी किसी जरूरत काम के लिए जाएं तो ये लौंग खाकर जाएं और ये जल आप थोड़ा पी लें, थोड़ा बाद के लिए रखें, यानी दिन भर में ये जल आपको समाप्त करना है। ये बहुत ही प्रभावकारी जल है क्योंकि इसके सामने आपने पाठ किया हुआ है, उसकी ऊर्जा, उसका जो सकारात्मक जो है तरंगे हैं इस जल के अंदर सारी इसके अंदर मिक्स है और इस जल को पीकर आप किसी कार्य के लिए निकलते हैं तो आपका कार्य 100% संपूर्ण माना जाता है। इसलिए ये जल बहुत ही महत्वपूर्ण होता है। और फिर जब दूसरे दिन आप करते हैं तो वो सिक्का धोकर आप वापस इसमें डाल सकते हैं। वो चांदी सोना कभी अशुद्ध नहीं होता है, तो इसलिए बार-बार अलग-अलग सिक्के लेने की आवश्यकता नहीं है, वही सिक्का आप इस्तेमाल करें। और लौंग आप नया ले सकते हैं, लौंग फूल वाला होना चाहिए पूजा के लिए हमेशा। और जब आप खाएं तो फूल हटा दें और सादा लौंग खाएं, क्योंकि फूल वाला लौंग इंसानों को नहीं खाना चाहिए, सिर्फ देवताओं के लिए होता है। दोस्तों, अक्सर हमसे सब लोग पूछते हैं कि सरकारी नौकरी के लिए हमें कौन सा पाठ करना चाहिए, क्या पूजा करनी चाहिए, तो आप आदित्य हृदय स्त्रोत का पाठ कर सकते हैं। ये है पुस्तक, बहुत महंगी नहीं आती, आप गीता प्रेस वालों के यहाँ जाएंगे तो आसानी से आपको ये पुस्तक मिल जाएगी। और इसमें इसका जो है रेट जो लिखा है 40 रुपीज है। आदित्य हृदय स्त्रोत है, ये हमारे सूर्य ग्रह को बैलेंस करती है, सूर्य ग्रह को मजबूत करती है। इसीलिए कहा जाता है कि आदित्य हृदय स्त्रोत का पाठ यदि हम रविवार के दिन सूर्य के सामने यानी उगते हुए सूर्य के सामने लाल आसन पर बैठकर और एक छोटा सा दीपक आप प्रज्वलित कर लें, एक पात्र में इसी तरह जल भर के आप रखें और लाल रंग के वस्त्र धारण करके आदित्य हृदय स्त्रोत पाठ करने का संकल्प लेते हैं 43 डेज लगातार, तो आपकी मनोकामनाएं जल्द पूरी होती हैं। यदि आप किसी नौकरी के लिए आप प्रयास कर रहे हैं, आप एग्जामिनेशन की तैयारी कर रहे हैं और आपका एग्जाम क्लियर नहीं हो पा रहा है, तो भी आप आदित्य हृदय स्त्रोत का पाठ करना आरंभ कर दें, आपको बहुत लाभ मिलने वाला है। और दूसरा, वहीं पे यदि आप किसी बीमारी से ग्रसित हैं, आपके घर में धन का अभाव रहता है, बहुत ज्यादा कला कलेश रहती है, आपका बात कोई मानता नहीं है, आपके बॉस आपकी बिल्कुल इज्जत नहीं करते हैं, आपके फ्रेंड सर्कल में आपका बिल्कुल कोई मतलब बिल्कुल आप लो फील कर रहे हैं, तो ऐसे में आप गजेंद्र मोक्ष का पाठ करें। ये है गजेंद्र मोक्ष की पुस्तक और इसे भी आपको 3 बारी करना है। ये भी सूर्य के सामने यदि आप बैठ के करते हैं, यानी कि हर रविवार आप कर सकते हैं। जैसे प्रतिदिन आप करें तो अति उत्तम है, लेकिन एक हर पाठ करने का एक अपना दिन होता है, जैसे सुंदरकांड मंगलवार या फिर शनिवार के दिन आप करते हैं, तो उसी प्रकार से ये गजेंद्र मोक्ष का पाठ आप किसी खास तिथियों में या फिर हर रविवार को करें तो आपके लिए बहुत अच्छा माना जाता है। तो आप इस तरह से करें। दूसरा महत्वपूर्ण है धन की इच्छा। बहुत सारे लोग चाहते हैं कि हमारे घर में धन की बरकत नहीं होती है, लक्ष्मी हमसे रुष्ट रहती हैं, हमारा धन तो आता है लेकिन ऐसे ही खर्च हो जाता है, कोई उसका संचय हम नहीं कर पाते हैं। तो ऐसे में आपको कनक धारा स्त्रोत, ये है कनक धारा स्त्रोत की पुस्तक दोस्तों, कनक धारा स्त्रोत का पाठ करना चाहिए। तो ये आप संध्या के समय भी कर सकते हैं, सूर्यास्त के बाद। माता लक्ष्मी का पूजन और शनि देव का पूजन सूर्यास्त के बाद करते हैं। तो आप ये कनक धारा का पाठ करें और जो तरीका मैंने आपको बताया है कि जिस देवी देवता का पाठ कर रहे हैं उससे संबंधित सामने चित्र रखें और फिर दीपक जलाएं, एक पात्र में जल रखें और फिर पाठ करना आरंभ कर दें संकल्प लेकर, ठीक है। तो बस ये आप कर सकते हैं। अब वहीं पर आप जैसे घर में बड़े बुजुर्ग हैं, आपका मन नहीं लगता है, आपको ऐसा लगता है कि हमारी सभी चीजें विलुप्त होती जा रही हैं, हमारा बच्चा हमारा अपमान करता है या फिर मतलब कोई भी सांसारिक आपको कष्ट है, तो आप गीता का पाठ करना आरंभ कर दें। और खास तौर से गीता के ग्यारहवें अध्याय का पाठ, सिर्फ एक अध्याय पूरा संपूर्ण करना, बीच में आपको रोकना नहीं है, ठीक है। आप गीता के ग्यारहवें अध्याय का पाठ आपको जैसे बहुत स्लोली आप पढ़ेंगे तो आपको ढाई तीन घंटे लगेंगे, नहीं तो आप डेढ़ घंटे में आराम से एक गीता का पाठ कर सकते हैं। हम आपको बहुत ज्यादा समय बता रहे हैं, यदि आपका अभ्यास हो जाएगा तो आप बहुत ही कम समय में कर सकते हैं, ऐसा नहीं है। तो आप गीता के ग्यारहवें अध्याय का पाठ करने का संकल्प लें, आपको मानसिक शांति मिलेगी, मानसिक बल मिलेगा, आपको मान सम्मान की प्राप्ति होगी, आपकी सभी मनोकामनाएं पूर्ण होंगी। उसमें भगवान विष्णु के विराट रूप का वर्णन है गीता के ग्यारहवें अध्याय में। आप एकादशी के दिन ये पाठ कर सकते हैं, पूर्णिमा के दिन कर सकते हैं, जैसे अभी जन्माष्टमी का दिन था उस दिन भी आप कर सकते हैं, विष्णु सहस्त्र नाम का पाठ भी कर सकते हैं। या फिर जैसे कि आप पढ़ लिख नहीं सकते हैं या आपके आंखों में कोई प्रॉब्लम है, आप बीमार हैं, तो आप ऑडियो भी सुन सकते हैं, लेटे लेटे आप सुन सकते हैं और उसका भी लाभ मिलता है। हमारी बहुत सारी माताएं बहनें हैं जो कि हमसे कहती हैं कि हमारी संतान हमारी बात नहीं मानती है, हमारी छोटी-छोटी संतानें अपने मन का कार्य करती हैं जिससे माएँ बहुत दुखी रहती हैं। तो सबसे पहले इसके लिए तो आपके अपने घर का वातावरण शुद्ध करना होगा, घर में ऐसे माहौल क्रिएट करना होगा कि बच्चे बिल्कुल आज्ञाकारी बने, संस्कारी बने। आपको सभी नियम जो भी मैं आपको बताती रहती हूँ, इसीलिए वो कोई आप लोग समझते हैं कि बस धन के पीछे, धन की बात नहीं होती है। धन कैसे आता है? हमारे बच्चों से आता है। धन हमारे संस्कार होते हैं, धन हमारी संतानें होती हैं। तो धन का अर्थ ये होता है, पैसा ही धन नहीं होता है।
बहुत पैसा है, आपका सम्मान नहीं है तो भी बेकार है। तो इसलिए आप अपने बच्चों के उज्जवल भविष्य के लिए गायत्री मंत्र का पाठ करें, प्रतिदिन करें। यदि नहीं हो सकता तो रविवार के दिन तो बिल्कुल ही आप करें। गायत्री हवन कर सकते हैं पूरा परिवार मिलके, या फिर आप खुद स्वयं संकल्प ले सकती हैं और गायत्री मंत्र का पाठ करें। वह पाठ करते समय जो ये आप जल मैंने आपको बताया है कि एक पात्र में आप जल भर के रखें और इस जल का सेवन आप अपने बच्चे को कराते हैं तो बच्चों में अच्छा खासा संस्कार आता है, बच्चों में जो है एक शालीनता आती है, बच्चों का जो क्रोध होता है वह शांत होता है, तो बहुत ज्यादा प्रभाव होता है। आप अपने घर का माहौल बिल्कुल ऊर्जावान रखें। देखिए, घर का वातावरण शुद्ध होना, घर के लोगों का, जो बड़े लोग होते हैं वही जो करते हैं उसी का अनुसरण बच्चे करते हैं। हम जो सिखाते हैं वो बच्चे कभी नहीं मानते हैं। इसलिए हमें अपने आचरण में, हमने आचार विचार में बदलाव लाना है, तभी हमारे बच्चे आज्ञाकारी हो सकते हैं। तो इसलिए आप ये सभी प्रयास करें। हमें पूरी उम्मीद है कि आपकी मनोकामनाएं भी पूर्ण होंगी और आपके बच्चे, आपकी संतानें आपकी आज्ञाकारी भी बनेंगी। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। यदि हमारी जानकारी आपको थोड़ी सी भी हेल्पफुल लगे तो प्लीज़ हमारी वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें अपने फैमिली फ्रेंडों में, और नई वीडियो के लिए सब्सक्राइब जरूर करें, और वीडियो पसंद आती है तो एक लाइक का बटन ज़रूर दबाएं। मिलते हैं एक नई वीडियो में, तब तक आप अपना ख्याल रखें। जय माता दी।